नमस्कार दोस्तों, तो कैसी है मेरी पहाड़ी यूट्यूब फैमिली। सबसे पहले आपको प्यारी सी गुड मॉर्निंग। मैं हूं अभी कसयालिंग मार्केट में, सुबह के 9 बज रहे हैं, जा रहा हूं चौखुटा मजेड़ा साइड के लिए। तो दोस्तों व्लॉग स्टार्ट करते हैं। काफ़ी बढ़िया माहौल बना हुआ है अभी सुबह कसयालिंग मार्केट में, काफ़ी बढ़िया शांति छाई हुई है। और सामने देखिए Mukteshwar घाटी में काफ़ी खूबसूरत हिमालय देखने को मिल रहा है, आज क्लीन हिमालय देखने को मिल रहा है। तो व्लॉग स्टार्ट करते हैं, अपना दिन स्टार्ट करते हैं। मैं पहुँच चुका हूँ चौखुटा साइड पर और सुबह का यहाँ पर काम स्टार्ट हो चुका है। यहाँ भी हमने लेंटर की तैयारी करनी है, जल्दी से जल्दी 1-2 दिन में लेंटर डालना है, तो उसी की तैयारी यहाँ पर हो रही है। थोड़ी बहुत मिट्टी की यहाँ पर ऊपर खुदाई हो रही है और उसी की भराई हो रही है आगे की तरफ इस retainingwall के पीछे। तो मुझे जाना है मजेड़ा के लिए, मैं निकलता हूँ मजेड़ा के लिए।
और व्यू काफ़ी शानदार देखने को मिल रहे हैं अभी चौखुटा साइड से। सुबह का टाइम है, क्लीन धूप आई हुई है, एक भी बादल देखिए आसमान में आज भी आपको देखने को नहीं मिलेगा। 1-2 दिन से काफ़ी मस्त वेदर हो रखा है, बढ़िया लग रहा है काम करने के लिए। दोस्तों मजेड़ा पे पहुंच चुका हूं मैं, बाइक मैंने यहाँ पर पार कर दी और काफ़ी मस्त वेदर आज यहाँ से भी देखने को मिल रहा है। देखिए मौसम बढ़िया, धूप खिली हुई है। मैं हूँ अभी रोड पे, मैं चलूँगा नीचे साइड पे। ये हमारा सारा मटेरियल है रोड पे जो हमारी नीचे साइड में यूज हो रहा है। तो चलते हैं नीचे, बहुत दिनों के बाद मैं भी यहाँ पर आ रहा हूँ और देखिए तो चलते हैं नीचे।
दोस्तों मैं आ चुका हूँ नीचे और नीचे से दिखा रहा हूँ आपको काम। देखिए लगभग हमारी retainingwall कंप्लीट होने वाली है, एक लेयर रह गई है retainingwall की। अब आपको पूरी retainingwall समझ में आ रही होगी और किस प्रकार से काम हो रहा है और किस प्रकार यहाँ काम हुआ, तो आपको बेहतर आइडिया अब लग रहा होगा। देखिए दोस्तों मैं आया हूँ retainingwall के फ्रंट साइड में और आपको retainingwall की लुक दिखाना चाह रहा हूँ। देखिए, और आपको retainingwall की लुक कैसी लगी हमें कमेंट में शेयर करिएगा। कंप्लीट होने वाली है बस। और मौसम देखिए 2 दिन से काफ़ी बढ़िया साथ दे रहा है मौसम। आज भी काफ़ी खूबसूरत मौसम देखने को मिल रहा है, क्लीन धूप देखने को मिल रही है। इस प्रकार का अगर मौसम साथ दे तो काफ़ी बढ़िया लगता है और सर्दियों में धूप आए रहे तो अच्छा ही लगता है। और पास में देखिए जो गेहूं वगैरह बोए थे अब पूरी तरह से ऊपर आने लगे हैं और थोड़ी बहुत हरियाली दिखने लगी है। काफ़ी अच्छी बारिशें हुई हैं इस बीच में। दोस्तों काम हमारा चला हुआ है, लगभग 1 घंटा रह गया लंच के लिए। और आज हमारा ये retainingwall का जो तीसरा पार्ट था ये लगभग कंप्लीट हो जाएगा। और retainingwall काफ़ी अच्छी लग रही है पीछे से देखने में भी और फ्रंट साइड से देखने में भी। और आप लोगों को कैसा लगा हमारा retainingwall कार्य हमें कमेंट में शेयर करिएगा। और Mukteshwar एरिया में आप काम करवाना चाहते हैं तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, हमारा नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और काफ़ी मस्त व्यूज आ रहे हैं, देखिए पीछे जंगल कितना मस्त लग रहा है। तो दोस्तों लंच टाइम होने वाला है, मैं मजेड़ा साइड से पहुंच चुका हूं चखोटा साइड पे। और यहाँ भी हमारे लेंटर जो ये सेटरिंग देख रहे हैं आप, इसकी तैयारी हो रही है यहाँ पे। और इसके लिए थोड़ा मटेरियल आया है, सीमेंट आ गया है, साथ में सरिया भी आया हुआ है। 1-2 दिन में लेंटर यहाँ पे डल जाएगा। तो निकलेंगे यहाँ से घर के लिए लंच के लिए।
तो फाइनली दोस्तों जहाँ से हमारे घर को पैदल रास्ता है वहाँ पर पहुँच चुके हैं और ऊपर भी घोड़े जा रहे हैं और यहाँ से ईंटा ले जा रहे हैं। तो दो लोग तो जा नहीं पाते हैं, दीपक भाई जाएगा आगे को। तो ये देखिए दीपक भाई चले गया है आगे को और चढ़ाई भी है थोड़ी और आगे घोड़े हैं तो रिस्क है दो लोगों में, ज़्यादा दूर नहीं जा सकती गाड़ी, बस थोड़ा सा है सेफ्टी के लगा देंगे वहाँ पे, तो फिर वहाँ से पैदल ही जाना पड़ता है हमको।
तो फ्रेंड यहाँ पर हम गाड़ी लगाएंगे। यहाँ से इधर को हमारा पैदल रास्ता है और रास्ता कुछ इस प्रकार है, इस तरह का रास्ता है यहाँ से पैदल रास्ता हमारा। तो बाइक हमने लगा दी है, तो निकलते हैं घर के लिए।
तो दोस्तों घर पे पहुंचने वाले हैं, थोड़ी सी दूर पे हमारा घर है और बढ़िया धूप आई हुई है। सर्दियों के टाइम में ऐसी धूप काफ़ी अच्छी लगती है। और देखिए बकरियां चर रही हैं यहाँ पे। तो बस थोड़ा सा रह गया, पहुँच जाते हैं। और घर पे पहुँच गए। डॉगी देखिए मस्ती कर रहा है अभी।
फाइनली दोस्तों हमने लंच कर लिया भाइयों ने, हम चलते हैं अपनी चौखुटा मजेड़ा साइड के लिए। बाय चिमन। तो चलते हैं, पहुंचते हैं चौखुटा मजेड़ा साइड पे और दिखाता हूँ कि दिन में कितना काम यहाँ पे आज हमारा हो पाता है।
तो दोस्तों पहुंच चुका हूं लंच के बाद मजेड़ा साइड पे और यहाँ पर retainingwall का कार्य जारी है। retainingwall लगभग हमारी आज कंप्लीट हो जाएगी। लास्ट जो स्टेप है वो चिनाई का रह गया है, इसके बाद इस पर डीपीसी और कॉलम करा जाएगा। और देखिए दूर से दिखा रहा हूँ लुक, आपको यहाँ से कंप्लीट लुक नज़र आ रही होगी retainingwall की। तो इस प्रकार यहाँ पर काम हमारा आज हो रहा है। तो दोस्तों अभी 3:30 बजे का समय हो रहा है और चिनाई retainingwall की लगभग कंप्लीट ही होने वाली है। आप देख सकते हैं पूरी इस तरफ से retainingwall की चिनाई कंप्लीट हो चुकी है। ये देखिए थोड़ा सा 2-4 पत्थर लगने और रह गए हैं, उसके बाद इस पर कॉलम भरे जाएंगे और साथ में जिस प्रकार यहाँ डीपीसी करी हुई है इस प्रकार ऊपर से इस पर डीपीसी लास्ट आएगी। और दोपहर का समय है, काफ़ी मस्त व्यू देखने को मिल रहा है। तो मुझे निकलना है अर्जेंट यहाँ से चौखुटा साइड के लिए। तो मजेड़ा से निकलने के बाद मैं पहुंच चुका हूं चौखुटा साइड पे। यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट काम आ चुका था तो इस सिलसिले में आना पड़ा और सेटरिंग का कार्य हो नहीं पाया आज। सेटरिंग वाले की मशीन ख़राब हो गई तो एक दिन डिले हो गया सेटरिंग कार्य। और पीछे हमारी retainingwall की नींव खोदी जा रही है, तो 1 घंटा और है यहाँ पर काम का, तो थोड़ी देर यहीं रुकते हैं, तो फिर बाद में चलेंगे घर की ओर जब काम की छुट्टी हो जाएगी यहाँ से। तो फाइनली दोस्तों पहाड़ों पर हो चुकी है शाम अंधेरा पूरा छा चुका है पहाड़ियों पे और मैं भी अभी घर ही पे हूँ। दिन भर काफ़ी दौड़ भाग रही और दिन भर काफ़ी अच्छा काम भी हुआ। तो आपको हमारा काम कैसा लगा कमेंट में शेयर करिएगा। तो मिलते हैं अपने अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए जय हिंद।